लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाए बलिवुट सितारे अपनी फिल्मों के अलावा नीजी जिन्दगी से जुड़े खुलासों को लेकर भी हमेशा सुर्खियों में रहते हैं ऐसे कई सितारे रहे हैं जुन्होंने अपनी जिन्दगी के बारे हैरान कर देने वाले खुलासे किये हैं बॉलिवुड अभिनेत्री और अभिनेता सैफ अली खान की बेटी सारा अली खान ने भी अपनी जिन्दगी के बारे में बेहत खास खुलासा किया है उन्होंने अपने स्कूल का ऐसा किसा बताया जिसकी वज़े से वे स्कूल से सस्पेंड होने वाली थी अभी नेतरी सारा अली खान ने जब से बलेवुड में अपना डेवियों किया तब से वे किसी ना किसी वज़े से सुर्खियों में रहती हैं हाल ही में उन्होंने मुंबई मेरहर से बात की इस दोरान सारा अली खान ने अपनी फिल्मों के अलावा निजी जिन्दगी के बारे में भी धीर सारी बाते की सारा अली खान ने अपने स्कूल के दिनों को याद करते हुए कहा कि उन्होंने अपने स्कूल के समय ऐसी हरकत की थी कि जिसकी वज़े से उन्हें स्कूल से सस्पेंड होने वाली थी सारा अली खान ने कहा मुझे अपने स्कूल का एक किसा याद है जब मैंने क्लास के पंखे की पंख़डियों पर गोंद रखती थी और जैसे ही पंखा चलाया वे गोंद पूरी क्लास में फैल गई इस वज़े से मैं लगभग सस्पेंड हो गई थी क्योंकि मेरी प्रिंसिपल मुझसे बार-बार यहीं पूछ रही थी कि ऐसे क्योंकि आज इसका मेरे पास कोई जवाब नहीं था सारा अली खान अभिनेता सैफ अली खान और अमरिता सिन की बेटी है स्कूल लाइफ में स्टार के ढोने पर भी उन्होंने अपनी प्रतिक्रिया दी सारा अली खान ने कहा कि स्कूल लाइफ में उन्हें कभी महसूस नहीं हुआ कि वे किसी कलाकार भी बेटी है उन्होंने कहा मेरे माता पिता कलाकार है लेकिन मुझे कभी ऐसा नहीं लगा कि मैं किसी स्टार परिवार के घर में पली बड़ी मेरे पिता हमेशा पढ़ाई करने के लिए बोलते थे जब कि मेरे माँ विनमृता की दुजवाहक है इसलिए मुझे कभी महसूस नहीं हुआ कि मैं किसी स्टार परिवार के घर से संबन रखती हूँ और ना ही मैं खुद को एक स्टार के और पर देखती हूँ इसके अलावा सारा अली खान अपनी जिंदगी और फिल्मों के बारे में धेर सारी बातें की आपको बता दें कि सारा अली खान ने फिल्म के दार नाथ से बोलेवुड में अपना सफर शुरू किया इस फिल्म में उनके साथ सुशान सिंग राजपूत मुखे भूमिका में थे इसके अलावा सारा अली खान अभिनेता रणवीर सिंग के साथ फिल्म सिबा में दिखाई दी थी बीते दिनों उनकी फिल्म लव आजकल भी रिलीज हुई हालाकि उनकी ये फिल्म सिनेमा घरों में कुछ खास कमाल नहीं दिखा सकी फिल्म लव आज कल का निर्देशन इमतियार जली ने किया